Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है, उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप जेंट्स sweater, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap, muffler, baby blanket किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको आठ के मल्टीपल फंदे लेकर तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। आठ के मल्टीपल देखिए, आठ फंदे गिन लीजिए, फिर से आठ, फिर से आठ, फिर से आठ, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके तीन फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है, छः सिलाइयों का डिज़ाइन है और बारह सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद जब किसी प्रोजेक्ट पर फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं पैंतीस फंदे, आठ के मल्टीपल करके और इसमें तीन फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं। डिज़ाइन की अब ये पहली सिलाई है और सीधी साइड है तो ध्यान दीजिएगा। पहला फंदा इसका एस्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। यहाँ से हमारा ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो एस्टिच के बाद धागा अपनी तरफ रहे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे। तो ये देखिए, स्टिच के बाद यहाँ से यहाँ तक हमारा ये आठ फंदे का डिज़ाइन है। अब इसी डिज़ाइन को बार-बार रिपीट करेंगे। तो ध्यान से देखिए, धागा अपनी तरफ रहे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे। ये देखिए, जब ये हमारे बीच में फंदे आएंगे तो पांच पांच फंदे उल्टे हो जाएंगे, क्योंकि दो फंदे इधर वाले डिजाइन के और तीन फंदे इधर वाले डिजाइन के, तो टोटल ये पांच पांच फंदे बनते चले जाएंगे। अब यहाँ से देखिएगा, तीन उल्टे, तीन सीधे, दो उल्टे, आठ फंदे का हमने दोबारा से डिजाइन बनाया। अब फिर से रिपीट कर रहे हैं, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन, धागा पीछे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ करेंगे और हम पाँच फंदे उल्टे बनाएँगे, दो फंदे इधर वाले डिज़ाइन के और तीन नेक्स्ट वाले डिज़ाइन के। तो बीच में आपके पाँच फंदे उल्टे आते चले जाएँगे और तीन फंदे सीधे। इसे यही डिज़ाइन बार बार रिपीट होगा। तो देखिए दो, चार और ये पाँच। फिर हम धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे ये सीधे बनाएँगे। फिर धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और ये देखिए लास्ट में आपके चार फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा ही बना दीजिए। जब आप इसकी पहली सिलाई बनाएँगे तो स्टार्टिंग में आपके चार फंदे उल्टे आएँगे, फिर उसके बाद तीन सीधे पाँच उल्टे, तीन सीधे पाँच उल्टे, तीन सीधे पाँच उल्टे, ऐसे करते हुए आपके लास्ट में चार फंदे ही उल्टे आ जाएँगे। डिज़ाइन की पहली सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। इस डिज़ाइन में उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ उल्टी ही बनेंगी। तो धागा अपनी तरफ़ करके और इस तरह से पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो सिलाइयाँ डिज़ाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, उतारिए या बनाइए। अब ये जो तीन उल्टे हैं इसमें से हम दो बनाएँगे। देखिए एक और ये दो। अब धागे को पीछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा, इन दोनों को पहले ऐसे थोड़ा सा लूज कर लेंगे, फिर आगे से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। तो यहाँ पर फंदा हमारा कम हो गया। उसके लिए धागा अपनी तरफ लेकर आएँगे और एक फंदे को ऐसे सीधा बना देंगे तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस सीधे वाले फंदे को ऐसे पलट देंगे, ये सीधा ये उल्टा, धागा अपनी तरफ रहे और बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। जो फंदा कम किया वो जाली से बढ़ा दिया। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और ये देखिए इस तरह से यहाँ पर जो हमारे बीच में पांच फंदे उल्टे हमने बनाए थे फर्स्ट लाई पर, अब यहाँ तीन फंदे बनेंगे, क्योंकि एक फंदा हमने यहाँ पर कम कर दिया, अब एक हम यहाँ पर कम करेंगे। तो ये वाले तीन उल्टे बनाने के बाद धागे को पीछे कीजिए, ये उल्टा और ये सीधा, आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक कर दीजिए। फंदा कम हो गया, उसके लिए धागा अपनी तरफ ले आएंगे और इस एक फंदे को सीधा बनाएंगे तो जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के ऐसे सीधा कर देंगे, फिर बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो फंदे का हम ये एक फंदा कर देंगे। जो फंदा यहाँ कम किया वो जाली से यहाँ बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, ये जो बीच में पांच पांच फंदे उल्टे थे अब ये तीसरी सिलाई पर तीन हो जाएंगे। फिर देखिए तीन उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे, ये उल्टा ये सीधा।
दोनों फंदे को हल्का सा लूज करके आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे तो फंदा कम हो गया। फिर धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे और एक फंदे को सीधा बना देंगे तो जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ और तीन फंदे ये उल्टे बनाएंगे। धागे को पीछे ले जाएंगे, ये उल्टा ये सीधा। अगर टाइट लगे तो ऐसे लूज कर लीजिए। फिर आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे और एक फंदे को सीधा बना देंगे तो जो फंदा कम किया वो जाली से बढ़ गया। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, इस एक फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे और दो फंदे का एक कर देंगे। तो ये जाली से फंदा बढ़ा दिया और ये हमने कम कर दिया। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा ही बना दीजिए। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है, इसे आप पूरा उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। पांचवी सिलाई पर देखिए पहला फंदा स्टिच है। अब ये जो हमारे दो फंदे उल्टे हैं, इसमें से एक फंदे को ऐसे उल्टा बनाएंगे, धागे को पीछे कर देंगे, ये एक उल्टा और एक सीधा, इन दोनों को ऐसे हल्का सा लूज कर देंगे। फिर आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब दो का एक करने से फंदा कम हो गया। धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तो ये देखिए यहाँ जाली से फंदा हमने बढ़ा दिया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट के सीधा करेंगे, धागा अपनी तरफ है और बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो फंदे का ये एक फंदा हम बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ, अब ये देखिए यहाँ बीच में एक ही फंदा उल्टा आएगा। धागे को पीछे करेंगे, फिर से डिजाइन को रिपीट करना है, ये उल्टा और ये सीधा। अगर टाइट हो तो लूज कर लीजिए। फिर आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ और तीन फंदे सीधे बनाएंगे। तो जाली से यहाँ हमने फंदा बढ़ा दिया है। फिर धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे और बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल के धागा देखिए अपनी तरफ है और दो का एक कर देंगे तो जाली से फंदा बढ़ गया। अब ये एक फंदा उल्टा, फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, एक उल्टा एक सीधा।
आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ़ और तीन फंदे यहाँ सीधे बना देंगे। तो इधर जाली से फंदा बढ़ गया, फिर धागा अपनी तरफ़। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक उल्टा और एक सीधा। आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो फंदा कम हो गया, धागा अपनी तरफ़ ले आएँगे और तीन फंदे यहाँ सीधे बना देंगे। तो जब धागा अपनी तरफ़ करके फंदा सीधा बनाया तो ये जाली से फंदा बढ़ गया। धागा अपनी तरफ़ इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे और बैक साइड से सिलाई डालेंगे। धागा अपनी तरफ़ है और दो का एक करेंगे तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। लास्ट में दो फंदे बचे हैं, इनको उल्टा ही बुन देंगे। पाँच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। छठी सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी बना दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, छः सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब हमें बनानी तो यही छः सिलाइयाँ हैं, सिर्फ ये वाला जो डिज़ाइन हमने बनाया है इसकी जगह चेंज हो जाएगी। अब देखिए एक ये वाला सीधा है, एक वाला ये है और एक ये जो बीच का उल्टा है। अब की बार ये तीन फंदे यहाँ सीधे बनेंगे। तो इसकी सातवीं सिलाई को एक बार आप ध्यान से देख लीजिए, बाकी ये सेम ही बनेगा। पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए। अब धागे को पीछे करेंगे और यहाँ दो फंदे हम सीधे बनाएँगे स्टिच के बाद। देखिए एक और ये दो। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और पांच फंदे उल्टे आएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागा पीछे करेंगे, देखिए यहाँ तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा पीछे करेंगे, अपनी तरफ ले आएंगे और पांच फंदे यहाँ उल्टे आएंगे। सिर्फ यहाँ स्टार्टिंग में ध्यान रखना है, स्टिच के बाद दो फंदे सीधे बनाइए, उसके बाद पांच उल्टे आ जाएंगे, फिर तीन सीधे आएंगे, फिर पांच उल्टे आएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागे को बैक साइड की तरफ कर देंगे। देखिए ये सीधा है, ये उल्टा है, ये सीधा है, ये तीनों फंदे यहाँ सीधे बनेंगे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे और पांच फंदे उल्टे बना देंगे। पांच उल्टे बनाने के बाद फिर से धागा पीछे कर देंगे और तीन फंदे सीधे, देखिए एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ और पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये देखिए लास्ट में आपके तीन फंदे होंगे, इसमें से ये दो हम सीधे बनाएंगे और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। आठवीं सिलाई उल्टी साइड से आप धागा अपनी तरफ करके इसको उल्टा उल्टा बुन लीजिए।
ये देखिए फ्रेंड्स, आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं, नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। नौवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए कि कैसे बनेगी। पहला फंदा इसका स्टिच है, उतारिए या बनाइए, धागा पीछे करेंगे और अब एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, इस एक सीधे वाले फंदे को ऐसे पलट देंगे, धागा अपनी तरफ रहे और बैक साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का यहाँ एक फंदा कर देंगे। तो देखिए जाली से फंदा बढ़ा दिया और यहाँ हमने घटा दिया। फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे और तीन फंदे ये उल्टे बना देंगे। फिर धागे को पीछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा, इन दो फंदे में आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे, तो जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे, बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। तो देखिए जाली से फंदा बढ़ाया और यहाँ घटा दिया। फिर धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे। फिर से देखिएगा यहाँ पर एक, दो और ये तीन। धागे को बैक साइड की तरफ करेंगे, एक उल्टा एक सीधा। इन दो फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे और एक फंदा ये सीधा बना देंगे। तो जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस एक फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। धागा पीछे, ये एक उल्टा एक सीधा, आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ, एक फंदा सीधा बनाएंगे। फिर से धागा अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। फिर धागा पीछे, एक उल्टा एक सीधा, आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और इस एक फंदे को सीधा बनाएंगे। तो जो फंदा यहाँ कम किया वो जाली से बढ़ गया और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। नौ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई उल्टी साइड से इसको उल्टा बुन लेंगे। दस सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। ग्यारहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। ग्यारहवीं सिलाई को देखिए, पहले फंदे को उतारिए या बनाइए, धागा पीछे, अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ है और दो का एक फंदा कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे और एक उल्टा बनाएंगे।
फिर से धागे को पीछे करेंगे, ये एक उल्टा और एक सीधा। आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ ले आएंगे और तीन फंदे ये हम सीधे बना देंगे। फिर से धागा अपनी तरफ, इस फंदे को ऐसे पलट देंगे, बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। तो जाली से फंदा बढ़ा दिया, यहाँ घटा दिया, धागा अपनी तरफ एक उल्टा, फिर धागा पीछे एक उल्टा एक सीधा, आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, अब तीन फंदे सीधे बनाएंगे। फिर से धागे को अपनी तरफ करेंगे, इसे पलट के ऐसे सीधा कर देंगे, फिर बैक साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा, फिर धागा पीछे एक उल्टा और एक सीधा, आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ तीन फंदे सीधे बनाएंगे। फिर से धागा अपनी तरफ इसे पलट देंगे, बैक साइड से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। फिर देखिए धागा अपनी तरफ ले आएंगे, एक उल्टा बना देंगे, धागा पीछे दो फंदे को ऐसे हल्का सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक, धागा अपनी तरफ, अब ये दो फंदे यहाँ सीधे आएंगे और लास्ट का स्टिच है इसे हम उल्टा बुन देंगे। तो ग्यारह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। बारहवीं सिलाई को हम उल्टी साइड से उल्टा बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बारह सिलाइयों में ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। यही बारह बारह सिलाइयाँ आप इसमें बार बार रिपीट करती जाएंगी तो इस तरह से आपका बहुत ही प्यारा सा ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए देखिए पहला फंदा स्टिच है, फिर तीन फंदे उल्टे बनाइए, ये वाले तीन फंदे सीधे, फिर पांच फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, पांच उल्टे, तीन सीधे, पांच उल्टे, तीन सीधे और लास्ट में आपके चार फंदे बचेंगे, उनको आप उल्टा ही बना देंगी तो आपकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.